सो हेलो दोस्तों, welcome back to my channel karanpreet all in one. So आज की इस video में आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग साइट्स के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कि आपने पहले शायद एक्सप्लोर कभी ना की हो। तो आज मैं उनके बारे में आपको बताऊंगा, उनके अंदर फीचर्स क्या-क्या होते हैं और आपके लिए वो कैसे यूजफुल है, सब चीजें मैं बताने वाला हूँ। तो बिना किसी देर के अपनी इस video को स्टार्ट करते हैं। So let's get started. So दोस्तों, हमारी फर्स्ट साइट होने वाली है वो है रिमूव डॉट बी जी। अगर आपको किसी भी चीज़ का बैकग्राउंड रिमूव करना है तो आप ये यूज़ कर सकते हैं एंड उसको एक पीएनजी फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। बहुत ही यूज़फुल साइट है। आपको सिंपली यहाँ सर्च करना है रिमूव डॉट बी जी और यहाँ पे अपलोड इमेज पे आना है। अपलोड इमेज पे आ जाने के बाद आपको वो फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना है जो आपका, जिसका आपको बैकग्राउंड रिमूव करना है। तो यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ ऐसे कोई भी फ़ोटो, देन आप देख सकते हैं यहाँ पर वो प्रिपेयर करेगा उसको एंड यहाँ से सीधा आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ अपलोडिंग हो रही है एंड यहाँ से आप देख सकते हैं इसका बैकग्राउंड जो है वो सारा रिमूव हो चुका है एंड यहाँ से नीचे से डाउनलोड कर लेता हूँ एंड यहाँ से इसको ओपन भी मैं कर लेता हूँ। तो ओपन कर लेने के बाद अब ये पीएनजी बन चुका है। सो, दोस्तों, नेक्स्ट जो हमारी साइट होने वाली है, अगर आप लैंग्वेजेस सीखने में इंटरेस्टेड हैं तो आपको यहाँ सिंपली सर्च कर देना है डुओलिंगो डॉट कॉम। बिल्कुल एक फ्री साइट है जिस पे आप डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस सीख सकते हैं। यहाँ मैं सर्च कर देता हूँ डुओलिंगो डॉट कॉम एंड आप देख सकते हैं यहाँ पर गेट स्टार्टेड पे आपको सिंपली क्लिक करना है यहाँ पर। एंड यहाँ से स्पेनिश या जर्मन, कोरियन, hindi वगैरह, इटालियन, चाइनीज़, जो भी आपको लैंग्वेज सीखनी है आप बिल्कुल फ्री में सीख सकते हैं। तो दोस्तों, हमारी ये जो अगली साइट होने वाली है ये बहुत ही एक आपके लिए अच्छी और इम्पोर्टेंट साइट होने वाली है जिसका नाम है cut out pro passport photo maker. तो आप इससे क्या कर सकते हैं, अपनी कोई भी फ़ोटो को पासपोर्ट साइज़ में कट कर, कट आउट कर सकते हैं एंड उसको यहाँ से प्रिंट आउट वगैरह कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपलोड इमेज पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे मैं अपनी एक फ़ोटो ले लेता हूँ। तो कोई भी, जैसे मैं एक फ़ोटो ले लेता हूँ, तो आप देख सकते हैं मैंने अपनी एक फ़ोटो ले ली है और यहाँ से मैं कस्टम साइज़ सेलेक्ट कर लेता हूँ फ़ोटो का। यहाँ से फ़ोटो से स्पेसिफिकेशन या फिर मैं अपने कोई भी यहाँ पर कपड़े पहना सकता हूँ, आपको मैं दिखा देता हूँ। बिल्कुल रियल ही लगेगा, बिल्कुल आपको डिफरेंट नहीं लगेगा इसमें। तो आप देख सकते हैं कि कितना रियल लग रहा है। जैसे मैं कोई और भी कपड़े पहना के देख लेता हूँ, तो अब देख सकते हैं ये वाले कपड़े ज़्यादा सही लग रहे हैं। अब मान लीजिए इसके बाद मुझे प्रिंट आउट करना है, तो यहाँ पे पहले मैं साइज़ सेलेक्ट करके पेपर साइज़ ले लेता हूँ कि मुझे कितने फ़ोटो सेलेक्ट करने हैं। तो मैं इसका एक से ज़्यादा भी प्रिंट आउट कर सकता हूँ। 500 ओके है मेरे ख्याल से, और दूसरी साइड भी 500 इंटू अगर 500 कर देता हूँ Five hundred into five hundred मैंने कर दिया है। अब पेपर साइज़ सेलेक्ट कर लेते हैं इसका। तो यहाँ पे मैं कोई भी सिलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे इनमें से ए फाइव सेलेक्ट कर लिया है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पासपोर्ट साइज़ बन गई है फ़ोटोज़ बहुत सारी। एंड यहाँ से मैं डन पे कर देता हूँ। एंड नीचे आप देख सकते हैं ये रिजल्ट बन के आया है। तो आप ऐसे इसको कंटिन्यू करके डाउनलोड कर सकते हैं और कहीं से भी प्रिंट वगैरह आप करवा सकते हैं। तो आप घर पे बना सकते हैं, ये ओपन करता हूँ यहाँ से। तो आप देख सकते हैं रिजल्ट कितना अच्छा आया है इस पर। देख सकते हैं बिल्कुल रियल लग रही है फ़ोटोज़, लग ही नहीं रहा कि कुछ एक्स्ट्रा एडिशनल ऐड किया। दोस्तों नेक्स्ट जो हमारी साइट होने वाली है वो एक एआई बेस्ड साइट होने वाली है, यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड साइट। तो इसका नाम होने वाला है beta dot open A I slash playground. And यहाँ से आपको सेकंड साइट ओपन कर लेनी है। सेकंड साइट पे आ जाने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे क्विक स्टार्ट ट्यूटोरियल पे आना है। उससे पहले आपको साइन अप करना पड़ेगा, जो मैंने कर लिया। एंड यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं अपनी मर्जी से। जैसे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ राइट अ लेटर, या फिर प्रिंसिपल को लिख देते हैं letter, write an application for fever लिख देते हैं प्रिंसिपल को। तो यहाँ पर कुछ भी आप टाइप कर सकते हैं अपनी मर्जी का, वो उसके रिलेटेड लिख के आपको दे देगा। तो आप देख सकते हैं इसके रिलेटेड उसने आपको सब कुछ लिख के दे दिया है कि कैसे कैसे आप एप्लीकेशन लिख सकते हैं। तो अगर हम कुछ और ऐसे ट्राई करें तो लेट मी थिंक कि क्या कर सकते हैं हम, कुछ डिफरेंट सा ट्राई करते हैं। अ, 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 जैसे यहाँ लिखता हूँ मैं write an application for your sister wedding. सिर्फ मैंने इतना ही लिखा है, write an application for your sister wedding, और कुछ भी नहीं लिखा कि किसको कहाँ पे देनी है। देखते हैं इसका क्या रिप्लाई आएगा। To whom it may concern, I am writing wedding, my sister name is getting married to dash dash dash. तो आप देख सकते हैं उस तरीके से इसने पूरा लिख के दे दिया है। तो ये एक बहुत ही एक इंटरेस्टिंग साइट है, आप इस पर काम कर सकते हैं। So, दोस्तों नेक्स्ट साइट जो होने वाली है उससे आप कोई भी अनवांटेड ऑब्जेक्ट अपनी फ़ोटो से इजीली रिमूव कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सिंपली सर्च कर लेता हूँ the inpaint dot com, the inpaint dot com, and यहाँ पर सीधे आपके साइट जो है वो खुल जाएगी। इसके बाद सर्च किए एंड आप देख सकते हैं साइट खुल गई है। एंड यहाँ पर मैं सिंपली अपलोड इमेज करके यहाँ से एक फ़ोटो ले लेता हूँ एंड यहाँ पे ऊपर से डन कर दूंगा। एंड फोटो डन करने के बाद आपको यहाँ पे सिंपली डिफरेंट डिफरेंट टूल्स दिख जाएंगे। तो मान लीजिए इस फोटो में से पोपटलाल को मुझे रिमूव करना है। सिंपली मैं यहाँ क्या करूँगा, यहाँ से नीचे सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करूँगा एंड पोपटलाल को ऐसे आउटलाइन कर लूँगा। ऐसे आउटलाइन करने के बाद यहाँ से ऊपर इरेज पे क्लिक कर दूंगा, ऐसे पोपटलाल जो है यहाँ से हट जाएगा। उसकी टांगे देख सकते हैं वो अभी भी बची हुई हैं, तो उसको भी हटा देता हूँ मैं। ऐसे यहाँ से लेआउट करके इरेज, ऐसे दो तीन बार करके आप बिल्कुल साफ कर सकते हैं। तो आपको रिजल्ट दिखाता हूँ कि क्या है। तो यहाँ पे दोस्तों आप रिजल्ट देख सकते हैं कि पोपटलाल जो है वो फोटो से गायब हो गया है एंड फोटो में ज़्यादा कोई वो अलग सा असर भी नहीं पड़ा, बिल्कुल लग ही नहीं रहा कि कुछ हमने चेंजिंग की है इसमें।
सो, दोस्तों नेक्स्ट साइट जो होने वाली है उसका एक बहुत ही इंटरेस्टिंग काम है। अगर आपको किसी भी साइट पर ट्रस्ट नहीं है या आप अपना ईमेल एड्रेस वगैरह वहाँ पर नहीं डालना चाहते, पासवर्ड वगैरह, तो आप सिंपली सर्च कीजिए बगमी नॉट, ये साइट का नाम है, एंड यहाँ पर चली जाइए और उसका जो साइट पे आपको जिस पे जाना है उसका यूआरएल यानी उसको कॉपी कर लीजिए साइट को और यहाँ पर आकर पेस्ट कर दीजिए। तो आपको ये उसी रिलेटेड उसका लॉगिन पासवर्ड ईमेल बता देगा एंड आप उस ईमेल पासवर्ड से जो है उस साइट को एसेस कर सकते हैं बिना अपना कोई पासवर्ड या ईमेल डाले। तो दोस्तों हमारी नेक्स्ट साइट जो होने वाली है वो आपको इजीली डाटा ट्रांसफ़र करने में मदद करने वाली है। अगर आप व्हाट्सएप वगैरह पे शेयर करते हैं तो आप छोटे-छोटे जो डाटा है वो शेयर कर सकते हैं, बट आप इस साइट से दो जी बी तक का डाटा अगले को सेंड कर सकते हैं। तो साइट का नाम है सिंपल वी ट्रांसफ़र डॉट कॉम और आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है। तो आप जितना चाहे उतना डाटा भेज सकते हैं अप टू टू जी बी दूसरे बंदे को ईमेल पे, चाहे आप एक ईमेल पे भेजिए चाहे आप एक से ज़्यादा ईमेल पे भेजिए, वो फ़र्क नहीं पड़ता। बस यहाँ पे आपको सेंड अ फाइल पे क्लिक करना है, आई एग्री पे क्लिक करना है एंड यहाँ से आप अपलोड फाइल्स करके कोई भी वीडियो या फिर कोई डॉक्यूमेंट जो है अगले को सेंड कर सकते हैं। सो दोस्तों जो हमारी एट्थ नंबर पे साइट है वो एक फन साइट है, मतलब आप गेम प्ले कर सकते हो उस साइट पे जाकर और बहुत एक इंटरेस्टिंग साइट है जो कि है एकिनेटर। वैसे मैक्सिमम लोगों को इसके बारे में पता ही होगा, बट मैं आपको फिर भी एक बार बता देता हूँ। एकिनेटर जो है वो एक ए आई बॉट है जो कि आपको बताता है कि जिस चीज़ के बारे में आप गेस करते हैं कुछ क्वेश्चंस पूछ के। तो जैसे यहाँ पे मैं प्ले करता हूँ एंड यहाँ पर आप कोई भी किसी भी करेक्टर के बारे में सोच सकते हैं, जैसे मैं रोहित शर्मा के बारे में सोचूंगा एंड उसी के रिलेटेड मैं क्वेश्चंस के जवाब देने वाला हूँ, तो उसके रिलेटेड ये मेरे को आंसर बताएगा और इसका मैक्सिमम आंसर जो होते हैं वो सही होते हैं। तो कभी-कभी गलत भी हो सकता है अगर आपको एग्जैक्ट सही सही आंसर ना दें, तो ये इसी तरीके से काम करता है। सो दोस्तों नेक्स्ट साइट जो होने वाली है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट साइट होने वाली है आपके लिए। तो साइट का नाम है वाटरमार्क रिमूवर डॉट आई ओ। तो यहाँ पर वाटरमार्क रिमूवर डॉट आई ओ पे आपको पहली साइट पे क्लिक करना है एंड आप जो भी फोटो यहाँ पे डालेंगे उसका वाटरमार्क जो है वो रिमूव होने वाला है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं एक फ़ोटो ले लेता हूँ वाटरमार्क रिमूव करने के लिए। तो यहाँ से मैं क्रॉस करता हूँ तो आप देख सकते हैं कितना वाटरमार्क था उसमें फ़ोटो में एंड बाद में देखिए सारे के सारे वाटरमार्क जो हैं वो रिमूव हो चुके हैं। तो बस आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना, इसके बाद नीचे आपको डाउनलोड कर लेना है इमेज को। तो यहाँ डाउनलोड कर लेता हूँ मैं, यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं इस पर एक भी वाटरमार्क नहीं है, पहले कितने सारे वाटरमार्क थे।
सो, दोस्तों हमारी टेंथ एंड लास्ट साइट जो है वो भी आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होगी। अगर आपको कोई भी पीएनजी वगैरह डाउनलोड करना होता है तो आपको कभी-कभी क्या करना, प्रीमियम लेना पड़ता है, बट आज आपको ऐसी साइट bataunga जिससे आप सारे के सारे फ्री पीएनजी डाउनलोड कर सकते हैं। वो है क्लीन P N G dot com site. आप सिंपली यहाँ पे सर्च कीजिए क्लीन पीएनजी एंड यहाँ पर आप कोई भी पीएनजी सर्च कर सकते हैं। तो जैसे मैं ऊपर यहाँ पे लैपटॉप का पीएनजी सर्च कर लेता हूँ, लैपटॉप करके, एंड यहाँ पे सर्च कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट कितने सारे आ जाएंगे सामने और यहाँ से कोई भी आप डाउनलोड कर सकते हैं इजीली। जैसे यहाँ से फ्री डाउनलोड मैं कर लेता हूँ एंड यहाँ पे आपको ये ज़्यादा लंबे भी नहीं पड़ेंगे, ज़ीरो पॉइंट फाइव एम बी या कुछ इतने के पड़ेंगे। तो मैं यहाँ ओपन भी कर देता हूँ आपको दिखाने के लिए। तो आप देख सकते हैं ये पी एन जी डाउनलोड हो चुका है।
सो, दोस्तों Ummid Karta hoon aapko ये मेरी video pasand आई होगी। एंड आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं कि आपने ऐसे साइट्स पर एक्सप्लोर की थी या नहीं की थी। तो आज की video को यही ओवर करते हैं। video अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो बस आज की video में इतना ही, मिलेंगे अपनी अगली video में, तब तक के लिए सी यू, पीस आउट।